डालिए वर्क ले एंड हार्ट ले वर्क ले एंड हार्ट ले मैथड वर्क ले एंड हार्ट ले मैथड ओफ डिटर्मिनीशन ओफ ऑस्मोटिक प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर निकालने की वर्क ले एंड हार्ट ले मैथड वर्कल रे की एन हाटले की औस्समोटिक प्रेशर निकालने की मेतध वर्कल रे े एं हाटले मेतधड अब डितर्मिनेशन ओफ ऑँस्मोटिक प्रेशर ठीक्के बच्चो वर्कले एन हाटले मेंथड रे के लिए एन हाटले मैथर अफ डिटर्मीनेशन ऑफ ऑस्मोटिक प्रेसर अना चलो पहले इसका डाइग्राम बनाएंगे फिर उसके नीचे से पूरी लेंग्विज लिखेंगे क्या है न आप डाइग्राम देख लोगे तो पूरी प्रोसीजर पूरा सब कुछ सर्ण में आ ज तो प्रोसी तो नो हॉप चुछ सर्ण में वग्राम बनाइग्राम नेग्राम थचिक को प्रोसी दूराम शोले क्या है ज़िए भ्रोसी पुछ सम्या है थीचे प्रोसी क्या है आप लोग भी बना सकते हो, अब और कटिंग नहीं होगी है, कटिंग कर दी आपने, इतनी हो ली थे दिक्कत, आइला परसान कर दायो गया, सो में दिक्कत है, हमें बताना, आइला करती है परसान, जो भी दिक्कत हो, हमें बताते जाना, नेंसी परसान कर दाया रहा, नहीं कर दाया स्केल नहीं मुगाना कोई भी, अपनी अपनी स्केल से, आप लोगों को अपनी अपनी स्केल लेके आनी है, यह नहीं चलेगा मुगाना कर दोग्या लेके जब सकता बार्ड़काब से, यहीं चलेगा रहा हुआ में चली है। को यह जदे नहीं मुगामना को अपनी स्क बढ़ कोई आना रहा भी, अपनी परसानों को ऴुगाना है, भी जज बऴ लेक्याव मुगाई रहाईं झाल पस्था कॉम औरसी हुग पुलिप करनullah जब हुगाल कि अपक्रादस कॉमी जडिता टॉआ फॉगी। कि इतके में सbersनदमि 짓ता लॉउाँ अप्राइब और चरप्राएब और और रेहांग्स कि दाइगराम बच्चों तयार है ना अब लिखना बेश है कि दो आइगे है पने साइगे मीकान बेशे है खर दो कि दो है। कि दो कि दो खूचे हैं नाग बता है कि दो ही है। झाल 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 काज की पतली सी नली होते हैं उसको बोलते हैं कैपिलरी ट्यूब हिंदी बोलते केश नली इसका फिनॉमेना पड़ा होगा जैसे पेर पोदों में पानी चड़ता है वह कैपिलरी एक्सन ही होती है कि वाटर रिजर्वर है जो वाटर को रिजर्वर करके रखता है अपने पास कि वाटर रिजर्वर है कि एक कैपिलरी ट्यूब है वाटर रिजर्वर है अब बना लिए फिर बढ़िया समझाते हैं इसको यह पिस्टन है पिस्टन बढ़ी इसमें बुलकुल भी फ्रिक्षण नहीं है ऐसा कोई फ्रिक्षण वाला काम नहीं है कि इसको अच्काई तो फ्रिक्षण लेस्टन है घर्सण रही पिस्टन स्लाइडली मूब करता है इससे क्या होगा जो भी हम आस्मोंटिक प्रिक्षण निकालेगे रहे हैं उस सही आएगा अगर फ्रिक्षण होगा तो कुछ तो फ्रिक्षण के कारण आ जाएगा तो फ्रिक्षण लेस्टन जहें प्रिक्षण गेज घड़ी सी दिख तरह के प्रेसर करें आप नोगोंने देखा प्रिक्षण कहीं पर अदेखा होगा साइकल में हमावर वर्वाते तो उन्हें कहा साइकल में हर गाड़ी में हवा रहें उठाया लगाया इतनी है वह अदिन पोइंट पॉइंट और ढाल दो सुरसर गेज से पता चल गया कि ती प्रेशर केच बढ़ा लगाता है अंदर से प्रेशर पड़ा घड़ी की सवी भुमे प्रेशर गेज़ न की चैजनी अब से भभार से कसा गया एम अब न यह जो कंटेनर होता है गं मैटल का मेटल का न इउर ध्यान का से होटा है ना एक गन मैटल का कंटेनर है गन मैटल एक एलोई है उसका कंपोजीशन बताओ प्राण जया ले गन मैटल का इस्टील का तो पता है नहीं बताया क्या हमने आपको यह कि कॉपर जिंक टिन एक गन मैटल का एक गन मैटल कंटेनर है इस्टील कंटेनर भी लिख सकते शाक क्या अ और इसमें यह कस्ड लेक्र स्व्वशी होता है और ड ήक्प सारे स्वशिद होते हैं कि अब яс़्या किया जाता है इस पोरस फोड को S. P. M. में Convert किया जाता है बैसे जब पोरस फोड भी स्पी अम तो क्या किया जाता है इसमें दो मिक्चर डाल दिये जाते हैं एक potassium sulfate का plus potassium hexaceno sorry copper sulfate का plus potassium hexaceno ferrite second का डाल दिया जाता है आपका याप hexaceno ferrite बिल्फ बुश सकते हो तो K4 FECN whole 6 तो इसके अंदर ये दोनों mixture डाल दिया जाते है copper sulfate हो ही और फिर इनको आपस में भूलने दिया जाता है तो यह दोनों आपस में रेक्शन करते हैं तो क्या बनता है कॉपर फेरो साइनाइड सी यू टू एफी से एन होड़ सिक्स समझने बच्चो इस छिद्र युक्त पोर्ट होता है अब इन छिद्र को इतना महीन करना है कि एस्पियम के लेवल में आ जाए तो इसमें कॉपर है आपका इसको पोटेसियום साइन ने oret बोलते यह इन दोनों के मिक्चर क्यों विद्र करते हैं और यह ऑपका अब किस लेवल में आ जाते हैं एसी पर कार आपके इसकी SPM बनाई जाती है कॉपर फेरोसाइनाइड गी तो यह वाला जो पार्ट है बच्चों इसको बड़े अच्छे से लिखना है यह है SPM of copper ferocyanide SPM of copper ferocyanide CO2 Fe Cn whole 6 टीक है SPM of copper ferocyanide जिर्ट टोटल सेटप हो गया ला SPM of copper ferocyanide अब बच्चों देखते हैं इसको ठीक है पूरी मेथट को ध्यान से अच्छे से देखो क्या किया एक gun metal का container उठा के लाए ठीक है इस gun metal के container में solution भर दिया फिर इसमें क्या किया नट बोल्ट से पूरस पोर्ट कस दिया फिर पूरस पोर्ट से यहां से टर्च दिया वाटर रिजबर और यहां से अब स्पेस होते हैं बच्चों डालने के लिए न अब जैसे ही आप इसको कर दोगे तो इसका concentration क्या है ज्यादा आप सबना बच्चों इसका concentration ज्यादा है इसका concentration कम है तो क्या ही स्टार्ट हो जाएगी हमारी ऑस्मोसिस कहां से लो कंसेंटेशन टू हाइग कंसेंटेशन थू थू एस्पीम पूरे में एस्पीम लगी तो इस प्रेकार से हमारे solvent particle से में entry करना चालू कर देंगे जह जहें करना चालू कर दिये जह हमारे 14 carbon freezing जैसे जैसे सॉ 만들 करेगा बच्छो यह तो कंटेनर के दीकता तो है ने हमें में कि ऐसके स्टार्ट हो गई पता कैसे चलेगा आखें कर मे cognitive 15 यह सबसे बड़िया तरीका क्या हुनों है कांच यहां पर कांच की नली लगा रखिए commence केपिलरी ट्यूब। होगा विए लुक्त नियुक्त हथा उसका इसको यहां से निकल done यहांग at तो यह पानी दिये दिये क्या होता जाएगा कम डाउन होता जाएगा तो कैपिलरी ट्यूप में वाटर जैसे इसे कम होता जाएगा तो हम समझ जाएंगे कि अंदर कौन सी प्रोसेस चुकी है और पहले इतने में था वाटर फिर इतने में फिर इतने में फिर इतने में और कम ह होते ही जा रहा है लगातार ऐस्मोसिस चलता है आपके तो solvent की इंपरी सलिउटन में स्टार्ट हो गई थरू स्पीम ऑस्टीए अब ऐस्मोसिस स्टार्ट हो गई कितनी तेज उतनी ही तेज होगी जितना ज्यादा इस solution का क्या होगा concern प्रेशन उतनी ही तेजी से एक ने प्रेशन जैसे ही osmosis start होगी अब हम इस osmosis को रोखना चाहेंगे क्योंकि हमें osmotic pressure पता करना है तो हम इस piston की सायता से प्रेशन लगाएंगे यहां प्रेशन पूरा इस solution पर अप्लाई होगा वो solution इन पार्टीकल्स पर प्रेशन लगाएगा तो हम उपासे प्रेशन लगाएंगे तो हम क्या देखेंगे जैसे हम प्रेशन लगाएंगे अब यहां का लेवल धीरे धीरे घट रहा है मतलब कुछ प्रोसेस रुखी है लेकिन अभी बुलकुल नहीं रुखी और प्रेशन लगाएंगे बुलकुल साइंटिफिक तरीके से बुलकुल धीमें धीमें प्रेशन लगाते जाएंगे और देखेंगे कि एक जंगा ऐसी आई जहां पर अब यह वाटर नीचे जाना बंद हो गया मलब अंदर कौन सी प्रोसेस रुख गई ऑस्मोसिस की प्रोसेस रुख गई है अंदर ऑस्मोसिस रुख गया अब ऑस्मोसिस रुख गया इस प्रेशर के अप्लीकेशन से यह जो प्रेशर यहां पर लगाया यही प्रे sûhero 무엇 यहां से डालोगे उसको कौन पता करता जाएगा यही जो प्रेशर आप कैलकुलेट करते हो क्यों सकतन के सटाहतास एस प्रेशर लगा सवके हिसको रुख दिया उस प्रिशर को आप ने प्रेशर मेश से पता कियाए दिन सब्सक्राम किसके हैं गया ऊस्मोटीक प्रेशर साथ वजे हम यह अलाओ ही नहीं कर सकते हैं यह बात तो सुनो आप यह तो नहीं नहीं चीज़े ला रहे हैं अगर यह सब चीज़े हमने अलाओ की फिर कल कोई नया वच्चा कहेगा किसे थोड़ा खिरकिर खिलने जाना अप ममी जी से बात कर जो कोई अद़ शूट्टी कोई बात ही नहीं यह यह कोई एसी चीज़ ही नहीं चार प्लीज जाओ शूट्टि प्लीज हम प्लीज अनामिक कर प्लीज आप एक ब्लीज बोलोगे हम बदले में 4 प्लीज पिलीज से आप हमें भूमत करूँ अपन भी फूजय कर रहे हैं सिच्छा सुरसती मतर सिच्छा की मतर पिलीज पिलीज अनान कर समझे हो माई बात आप अगर बात करना चाहो तो बात कर सकते हो घर पे आज बात करना चाहो तो बात कर लो जाने के लिए कोई भी नाही नहीं अप जा सकते हो लेकिन हम कोचंग में अलाहू नहीं करेंगे मतलब आपको जाना आप चले जाओ हमें कोई द180 नहीं है पिर समाही कोचंग में तसन भी बालाउने ही है कि अनामिका नहीं कर सकते बेटा है हां तो आप जा सकते हूं हमको नहीं कर रहे हैं हम नहीं परमीशन दे रहे हैं आप समझ रहे होगे हम क्या क्या रहे हैं कि यह हमारी चूट का ही कारण है जो एक के बाद चार पांच नंबर लगड़े चुट्टियों में थोड़ा सा में कठोर बनना पड़ेगा हालाकि यह पहले से हैं और हो जाएंगे कि अढ़ा हूँ में जाली से आप बनना पांगे में का शार लगड़े चार लगड़े हैं पहले ही कि बहुत किलियर कर चुके एक बच्चा पढ़ने आओ दो पढ़ने आओ लेकिन हमें रेगुलर चाहिए बाकी हमें आप से कुछ नहीं चाहिए प्रोसेस कि बच्च कर रही है तो डाल ही है रेटैंग पिंभी सेपर ना डाल देना ऑगन दना मतलब होता है मूख। जैसे की पिर्चाथ मतलब होता है सिध्धान बीतिष्इब का कहता है देखो ठीक है लिखते हैं पिंस. फिर्पी छिपटन आप ने लिख लिया हुआ हम फ्रिक्शन को हटा देते हैं ठोड़ी जंगा कर लेते हैं अपने लिखने के लिए diagram complete सबका लिखिए इंस पर लिखिए इंस में सब्सका अधराल इंस पर बिनिमों और्य till नोiiii ऑ्नरों का लिखिए नुका आएखिए नूना आएखिए д ConAY प्रेस्ट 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 प्रेस् the minimum extra pressure is applied over the solution side the minimum extra pressure is applied over the solution side the minimum extra pressure is applied over the solution side which is just sufficient which is just sufficient which is just sufficient to stop the process of osmosis the minimum extra pressure is applied over the solution side which is just sufficient to stop the process of osmosis bracket में लिखिए flow of solvent into solution flow through कुछ कुछ यह आपको osmotic pressure की definition से मिलता जुलता मिलेगा statement हाना उस दीसे मिलता जुलता लिखवाए इसमें असानी से आद कर लो आप आप osmosis bracket में लिखिए flow of solvent into solution into solution into solution through osmosis through spm through spm through spm through spm bracket बन कर दीजे bracket बन कर दीजे osmosis flow of solvent into solution through spm the minimum extra pressure is applied over the solution size which is just sufficient to stop the process of osmosis is equal to osmotic pressure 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 देखो इसका principle क्या कर है बच्चों बलकुल याद नहीं करना है बड़े असानी से याद होगा देखिए solution की तरफ डालेंगे हम pressure क्योंकि osmosis यहां पर यहां पर हो रही है start minimum कम से कम pressure डालना है extra डालना है पहले से थोड़ी ताई minimum डालना है ज्यादा डाल दोगों तो जैबर्स osmosis हो जाए the minimum extra pressure is applied over the solution side solution के ऊपर की तरफ the minimum extra pressure is applied over the solution size solution side के ऊपर की तरफ जो sufficient है पर्याद है सब्सक्राइब किसके बराबर होगा है पूरी वही डेफिनीशन है सिब हमने इसमें एक बड़ जोड़ दिया है ओवर दा सलीशन बेस डब मिनीमम एक्स्ट्राइब कम से कम जो प्रेशर लगाया गया है सलीशन की तरब मिनीमम एक्स्ट्रा फोड़ा एक्स्ट्रा मनलब पहले से नहीं था अब लगाया है ओवर दा सलीशन साइड सलीशन साइड की तरब जो की पर्यावत विची जैस्ट अप्रोप्रियेट और विची जैस सपीशियन तुश्टॉप दा प्रोसेस ऑफ आस्मोसी आप्मिन फिलब सॉलबन इंतरू सलीशन थिए प्मिट ु आस्मोट फख़्छ यही औस मुटिश और इसको हम किससे मिजर कर कर लेंगे प्रेसर गेसल से ठीक है एव फिन्स्म सब्कों के लियर लियर पिन्स्पिल सो अंके सबकों के लिए प्रिंस्पिल आप डालिए हैडिंग सेट अप लिखते ही लिखते ही याद करना है सेट अप डालिए सेट अप कि अब क्या सेट करते हैं इस प्रोसिस में हम सेट अप मतलब यह आपको बताना है आपने इस उपकरन को जो तयार किया है इसमें क्या है लेकिए सेट अप यह के अब क्या सकते हो एक बुस्टली इसमें क्या इसरे मोटली इसमें क्या में हां जहें एकीं कहले या frictionless piston लिखना चाहते हैं, frictionless piston लिखना चाहते हैं, frictionless piston लिखना चाहते हैं It mostly consists piston along with pressure gauge 하ना along with pressure gauge along with pressure gauge it mostly consists piston mostly अभी बता रहे हैं और भी यह मुख्य रूप से consist करता है रखता है piston with pressure weight या along with pressure gauge फिर उसके बाद gun metal container क्या consist किये हुए है solution, कौमा लगा के लिखिए gun metal container gun metal नहीं लिखना है बच्चो तो आप steel container भी लिख सकते हो खी के, gun metal container gun metal container gun metal container consist solution या having solution भी लिख सकते हो consist solution gun metal container consist solution gun metal container consist solution अब इसका दिसको लिख देते हैं porous port किसकी SPM के साथ और क्या consist की है solvent ठीक, कौमा लगाईए porous port P O R O U S porous port P O T port porous port porous port porous port with SPM of या तो copper ferocyanide लिख दू और नहीं लिखना तो formula लिख दू ठीके न, porous port with SPM of with SPM of copper ferocyanide with SPM of copper ferocyanide आप language लिख सकते हो, formula लिख सकते हो, जो आपको अच्छो लगे porous port with SPM of copper ferocyanide CO2 FECN whole 6 porous port with SPM of copper ferocyanide consist consist sol solvent या liquid लिख सकते हो, consist solvent या liquid ठीके इस्ट्रेट्रा ठीके इस्ट्रेट्रा में और भी चीजे लगी है न, देखो water